Hello friends, welcome to Vipra's kitchen lab. आज हम बनाएंगे कच्चा आम, लहसुन और अदरक का aachar. कच्चे आम को पानी से अच्छे से धोकर इसे साफ कपड़े से पोंछकर इसे मैंने दो घंटे के लिए ड्राई होने के लिए रखा था। 250 ग्राम aachar का मसाला, ये होममेड aachar का मसाला है। 200 ग्राम छिला हुआ लहसुन। लहसुन हमें फ्रेश वाला ही लेना है, ज़्यादा पुराना वाला जो लहसुन होता है उसे यूज़ नहीं करना है। 100 ग्राम छिला हुआ अदरक। अदरक भी हमें फ्रेश वाला यूज़ करना है, फ्रीज में रखा हुआ या चार पाँच दिन पुराना वाला अदरक हमें यूज़ नहीं करना है। सबसे पहले हम अदरक लहसुन को मिर्ची कटर में क्रश करेंगे। इसे आप मिक्सर में भी क्रश कर सकते हो। Aachar बनाने के लिए ज़्यादातर राजापुरी आम का उपयोग किया जाता है, लेकिन कई जगहों पे मार्केट में राजापुरी के अलावा भी कई ऐसे आम मिलते हैं जिनका aachar बनाया जाता है। Aachar के लिए जो हमने आम यूज़ किए हैं ये एकदम फ्रेश है। इसे हमने फार्म पे जो आम के पेड़ है वहीं से तोड़ कर लाए हुए हैं। अदरक लहसुन को हमने क्रश कर लिया है। अब इसे हम oil में फ्राई करेंगे। फ्राई करते वक्त oil ज़्यादा गर्म ना हो और इसे हम ढाई से तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। आप देख सकते हो oil बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। अदरक लहसुन को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है। इसका हल्का कलर चेंज हो और अदरक लहसुन का जो स्मेल है वो निकले, बस उतना ही हमें पकाना है। Aachar बनाने के लिए मैंने मूंगफली का oil यूज़ किया है, आप सरसों का oil भी यूज़ कर सकते हो। इसे बनाते वक्त हमें मोटे तलिए वाला बर्तन यूज़ करना है और चम्मच कंटिन्यूस हिलाते रहना है ताकि ये नीचे चिपके नहीं। लो फ्लेम पे पाँच मिनट और मीडियम फ्लेम पे अंदाज़न तीन मिनट लग सकते हैं। कच्चा आम, अदरक, लहसुन का प्रपोर्शन हर घर का अपना अलग होता है। इसे आप इक्वल क्वांटिटी में भी ले सकते हो या फिर टेस्ट के हिसाब से तीनों की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हो। करीबन ढाई मिनट हो चुके हैं और oil इसमें से अलग निकलने लगा है। अब इसे हम आधे से एक मिनट के लिए ही पकाएंगे। ये हो चुका है। अब इस कढ़ाई को हम साइड में रखेंगे और इसे अच्छे से ठंडा करेंगे। यहाँ पे मैंने दो आम लिए हैं, इसके हम हल्के पतले छिलके निकालेंगे। आप छिलके के साथ भी aachar बना सकते हो। कच्चे आम को हम ग्रेट करेंगे। ग्रेट करने के लिए आप इस तरह का बड़ा वाला ग्रेटर भी ले सकते हो या फिर इस तरह वाला भी ग्रेटर ले सकते हो। ग्रेट करने के बदले आप आम के बारीक बारीक पीसेस भी कर सकते हो। अदरक लहसुन को भी आप बारीक बारीक चॉप कर सकते हो।
अगर आपने अदरक लहसुन को बारीक बारीक चॉप किया है तो आम के भी आप बारीक बारीक पीसेस करिएगा। यहाँ पे हमने अदरक लहसुन को क्रश किया है, इसलिए आम को भी हम ग्रेट करके अचार बनाएंगे। आम के ऊपर जो डंडी वाला हिस्सा होता है, बस उतना हिस्सा हमें अचार के लिए यूज़ नहीं करना है। ये अचार आप फ्रीज़ के बाहर भी रख सकते हो या फ्रीज़ में भी रख सकते हो। अगर अचार आप फ्रीज़ के बाहर रखने वाले हो तो आपको ऑयल की मात्रा थोड़ी ज़्यादा लेनी होगी। अदरक लहसुन अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे ग्रेटेड कच्चा आम। कढ़ाई में मैंने 300 ग्राम oil लिया था। 150 ग्राम oil मैंने अलग से गर्म करके उसे ठंडा करके रखा है। जैसे ज़रूरत होगी हम oil को ऐड करेंगे। क्योंकि मैं अचार को फ्रिज में रखने वाली हूँ, इसलिए यहाँ पे मैंने कम से कम oil का यूज़ किया है। अगर आपको अचार फ्रिज में ना रखना हो तो आपको करीबन 700 ग्राम oil की ज़रूरत होगी। ग्रेटेड कच्चा आम और अचार के मसाले को हम अदरक लहसुन वाले oil में अच्छे से मिक्स करेंगे। अचार के मसाले की क्वांटिटी आप टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, क्योंकि कई घरों में अचार का मसाला ज़्यादा यूज़ किया जाता है और कई घरों में अचार का मसाला बहुत ही कम यूज़ किया जाता है। ये अचार बनाते वक्त आप तीखी वाली मिर्ची कम यूज़ करिएगा, क्योंकि अदरक और लहसुन में तीखापन होता है। ये अचार बनाने के लिए हमने 400 ग्राम ग्रेटेड कच्चा आम, 200 ग्राम छिला हुआ लहसुन, 100 ग्राम छिला हुआ अदरक लिया है और oil 450 ग्राम यूज़ किया है।
अचार को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसे हम ढककर एक रात के लिए रखेंगे। सुबह हम इसमें देखेंगे, अगर ज़रूरत होगी तो इसमें हम oil ऐड करेंगे।
ये मेरा पिछले साल बनाया हुआ अचार है। इसे मैं फ्रिज में रखती हूँ। फ्रिज में रखने से अचार का कलर चेंज नहीं होता है और कम से कम oil में बनता है। आम के छिलके का जो ग्रीन कलर होता है वो भी चेंज नहीं होता है। खाने के लिए तैयार है कच्चा आम अदरक लहसुन का अचार। Thank you.